कोशन बोल रहा है कि ये सा greet unit of power मतलब power का unit यहां पे पूछा है हमें कोशन में तो इसका simple answer हो जाएगा option number c weight option number C उसी तरह से जैसे इस तरह से एकदम simple question पूचा गया है तो इसी तरह से और एक question पूच सकता है जैसे voltage का unit क्या है तो ये भी हमें पता रहना जरुरी है तो ये इसका unit हो जाएगा hold current का unit क्या है तो current का unit हो जाएगा ampere उसके बाद में रजिस्टन्स रजिस्टन्स का यूनिट हो जाएगा ओहोंस तो इस तरह से जो चार पास कोशन है एकदम बेसिक है और ये हमें पता रहना बहुत ही जरूरी है पावर का यूनिट वैट होल्टेज का यूनिट होल्ट करन का यूनिट एमपियर और रजिस्टन्स का यूनिट उहोंस उसी तरह से जो holteyes है holteyes है उस holteyes को हम pressure भी कहते है उसको हम pressure भी कहते है तो ये भी हमें याद रहना जरूरी है तो finally इस question का answer जो है उस question हो जाएगा option number C wet